सब्सक्राइब कीजिए विशाल ओनलाइन क्लाइस यूटूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सांप यानि की इसने अपने जीप बाहर क्यों निकालता है आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों आपने अपने घर में बाहर या भी टीवी में बहुत तरीकी के सांप देखेंगे मोटे सांप पदले सांप छोटे सांप लेकिन उन सबी सांप वो मैं अपने एक बिसेस बात जो है देखे होगी वो बार बार जो है अपनी जीप बहार निकालते रहते हैं जीप बहार निकालते हैं अंदर करते हैं तो इसका मतलब क्या है क्यों वो आपनी जीप बार बार निकालते रहते हैं आज की इस वीडियो में हम इसी बारे में बात वीडियो अच्छे लगे तो इसको लाइक और शेयर जरूर करें ताकि मैं आप सभी के लिए ऐसे चछी इन्फॉर्मेशन वाइले वीडियो लेकर आता रहूं क्यों दोस्तो सांप एक जहरीली पिरजाती का जीव होता है उसके सुङने के सकती बहुत जादा स्टेज होती ऐसा माना जाता है लेकिन किस तरह से वह सुङता है इसके बाइए मैं बात करते हैं तो भाई उसकी नाग यह नहीं होती है, वो अपनी जीप से सूंगता है, जी हाँ दोस्तों यहाँ पर उसकी जीप निकालने का तरीका बिल्कुल अलग होता है, साब की लगबग हजारो प्रिजातियां होती है, जिसमें किंग कोवर गो सबसे ज़्यादा जहरीला साप माना ज mint vyकाता है विद्न cheering होता है अगर किसके इनसान के काट लेता तो इसको इलाज न्याज बात करते हैं साब बारवर बहुं नीकलता है तो साब जो अपनी जीव बहुं निकलता है इसका करार यह कि वह ऐससूस कर लेता है जिए घर आप मेखास की जाएंगे तो आप ध्यान दीजेए वो अपनी दम दम से जीम निकालेगा आपके त्रब एकदम से मूँ करता है, तो इससे आप समझलेजेगा वो कितनी फोटी से जीब से पता लागा लेता है तो यही कारान है दोस्तों कि वो अपनी जीब बाहर निकालता है और जीब से पूरी जानकारी ले ले लेता है जैसे कि हमारा दिमाग काम करता है हमारे कान काम करते है हमारी आखे काम करती है उसकी जीब काम करती है वो अपनी जीब से बहुत एराम से पता लागा लेता है उसकी जीब में बहुत ज्यादा राज चुपे हुए है जो कि मुझे भी अपी नहीं पता है जब जब मुझे इसके बारे में पता चलता रहेगा मैं आप साथ के साथ इसको शेयर करता रहूँगा जो फिलाल मुझे यहाँ पर लोजिक मिला है जो मुझे यहाँ पर जानकारी मिली वो यही है कि जीब निकालने के काराण वो आसपास की जो होने वाली घटना है उनको केप्चर करता रहता है जी हाँ दोस्तों यही पर इसका यही कारण है वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर जरूब करें मैं आप सभी के लिए अब ऐसी अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आता रहूँगा जी हाँ दोस्तों मैं आपको ऐसी घटनाओं के बारे में आप वीडियो लेकर आता रहूँगा जो मुझे नए इंफॉर्मेंस में मिल लेगी सब सब पहले आपको मिलती रहेगी आज की वीडियो में फिलाल इतना है थैंक फॉर वोचिंग